हलो गुद मॉर्णिंग एरिवन दूस इस में पूजा वर्मा वेलिकम तुवा क्लास सो बच्चो अब हम इस बुक का लास्ट चेप्टर पढ़ने जा रहे हैं चेप्टर टैंथ 18th 10th century political formations देखो यह चैप्टर जरूर लास्ट है बट लीस नहीं है वेरी वेरी इंपोर्टन चैप्टर देखो यह जो चैप्टर है यह क्लास 7 और क्लास 8 की हिस्ट्री के बीच में लिंक का काम करने वाला है लिंक का काम कैसे करने वाला है ब्रिज देखा है अपने ब्रिज आप ब्रिज आपको लेके चाता है तो बस यह ब्रिज का काम करेगा ब्रिज का काम कैसे करेगा 6th क्लास में आप पढ़ के आए हैं ancient history 7th में आपने पढ़ी medieval history अब हम जा रहे हैं आपकी modern history की तरफ तो modern history की तरफ चाने के लिए यह चैप्टर हमें पार करना पढ़ेगा पार करन जो आए फिर आपके British company आ रही है तो कैसे modernity की तरफ वो जाएंगे तो यह chapter हमें लेके जाएगा तो अच्छे से आपको एकदम alert होके पढ़ना है सुनना है समझना है ठीक है तो start करते हैं हमारा chapter देखिए बच्चे हम पहले तो आपको understand the heading कौन सी heading को understood करना है chapter की जो heading है 18th century political formations it means 18th century के अगर हम बात करें देखो अब बहुत सारे यह जो मतलब पालाज, गुपताज, मुगल्स खुब हो गया इनको पढ़ पढ़ के शायद थोड़ा सा पक गए होंगे आप अब हम modern history की तरफ चल रहे हैं तो 18th century के टाइम पे आपको पता है कौन रूल कर रहा था भा पावफुली रूल नहीं कर पाए तो उनको बोला गया है लैटर मुगल्स ठीक है तो लैटर मुगल्स उस वक्त थे तो उस टाइम पे ब्रिटिश कंपनी जो है यहाँ पर रूल कर रही थी ठीक है तो उस टाइम पे किस तरीके से political formations हुए कैसे political changes हुए कैसे जो है ruling पावर जो थी वो मुगल्स के हाथ से ब्रिटिश के हाथ में चली गई ठीक है और कैसे हम जो है slave बन गए है तो वो political formations वो इस chapter में हम देखने वाले हैं ठीक है बचो तो इस heading को understood करना है आपको अब देखे उस time time बात करें state formations in the 18th century कौन कौन से state थे जो powerfully सामने थे कब की बात हो रह ब्रिटिश के आने के बात करते हैं ब्रिटिश के अने के बात करते हैं ब्रिटिश टेरिटरी इन दे मीड 18th century की अगर हम बात करें तो ब्रिटिश ने जहां पर अपना जो है type या फिर अपना जो setup उन्होंने लगाया हना जो भी वो trading कर रहे थे जो भी वहां पर factories उन्होंने डाली तो वो जो थे वो ग्रूप सामने आया powerfully that was Bengal ठीक है Bengal वाला एरिया होगा और ये नदन सरकार ठीक है ये जो एरिया थे यहां पर British territory जो है वो established हो चुकी थी है ना तो ये एरिया सामने आया अब देखिए आप political conditions in 18th century India change quite dramatically and within a relatively short span of time बहुत ही short time में जो है political formations change होई किस के आने के बाद में British के आने के बाद में जो powerful group मैंने आपको बताया है सिख जाटिये सब जो थे वो धीरे-धीरे जो गायब से हो गए है then emergence of a new political group ने political group बन गए ठीक है आगे देखिए the crisis of the empire and the latter Mughals अब जो Mughals थे भही उनका खातमा धीरे-धीरे-धीरे होने लगा ऐसा नहीं था एकदम से Mughals को एकदम साइडी कर दिया और British निताज पैन लिया कर यहां पर रूल करने लगे ऐसा नहीं था धीरे-धीरे जो है 17th century chapter 4 में आप पहुँच जाईए आपने देखा कि किस तरीके से बावर ने जो है यहां पर Mughal Empire की नीव रखी और फिर उसको धीरे-धीरे-धीरे हुमायू अगबर इन सबने उचाई तक पहुच जाया ठीक है लेकिन लास्ट जो effective ruler रहा औरंग जीव औरंग जीव के बाद में फिर जो है एकदम खतम होना शुरू हो गया ठीक है एकदम हाइट पर पहुच गया जब कोई चीज या फिर कोई empire जो है ऐसा नहीं है कि हमेशा ही उचाई पही जाता है उसमें fall down भी होता है ठीक है तो धीरे-धीरे जो है वो एक crisis का सामना करने लगा then 17th century की आते-आते थक then emperor औरंग जीव had depleted the military and financial resources of his empire by fighting a long war in the Dhakkan अब यह जो औरंग जीव था chapter 4 में हम देख चुके हैं कि बार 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 इसने दकन पर कितने जादा जो है यहां पर war किये है ना कितनी बार attack किया इसने तो उस attack के अंदर ऐसा तो नहीं था ना कि वही सामने वाली party का ही नुकसान हो रहा है कितने सारे resources, army, weapons यह सब वहां पर invest हो रहे थे तो इस invest के चक्कर में जो है धीरे धीरे financially जो resources थे वो उसके खतम होने लगी ठीक है कहां पर बार बार किया था इसने दकन पर अलाकि उस पर उसने capture भी कर लिया था लेकिन काफी resources उसके खर्च हो गए थे then the efficiency of the imperial administration broke down it became increasingly difficult for the latter mughals emperor to keep a check on the powerful man sabdars yes अब धीरे धीरे उनका जो administration था वो तोटने लगा और साथ ही जो powerful man sabdars थे ठीक है अपना एक अलग ही kingdom start कर दिया था ना जो भी man sabdars थे उन पर ठीक है अब क्या हो रहा था यह जो गवर्नर सुबदार थे इनका क्या रूल था देखिए hold extraordinary political economic and military power over vast reasons of the mughal empire देखो बचो अब जब सुबदार मनसबदार यह जो है strong हो गए है राजा से जादा strong हो गई क्योंकि direct जनता के contact में यही थे ठीक है अब direct connection में जनता के साथ यह है तो जनता किसकी बास सुनेगी इनकी सुनेगी ठीक है तो उन्होंने जो है जो मughals थे उनसे एक अलग ही अपना kingdom start कर दिया ना तो एक तरीके से extraordinary political, economical और military power इनके पास में आ गई है ठीक है so then impact क्या हुए इसके क्या effect हुए इसके देखे governors consolidated their control over the provinces the periodic remission of revenue to the capital declined yes governors जो थी उन्होंने जो अपनी control power थी provinces पर जो भी रियासते थी उन पर अपनी power जो है तरीके से छाप दी थी then the periodic remission of revenue to the capital declined और इसे के साथ में capital जो थी वो declined हो गई किसकी मुगल्स की मतलब कहने का मतलब है all over मैं आपको क्या summarize करना चाहरे हुए यहाँ पर कि जो प्रेटर मुगल्स से उनका एक तरीके से राजपार्ट जो था वो खतम होने लगा था और उनकी जगह कौन उनके उपर हावी हो रहे थे उनके जो मनसबदार सुबदार्स यह सब ठीक है आगे देखिए पीजेंट एंड जमीदारी रेबिलियन इन मैनी पार्ट्स किस तरीके से जो पीजेंट्स और जमीदार्स थे उनके रिबैल कर दिया काफी जगह क्या उसकी रिजेंस रहे लेट सी प्रैशर ओफ माउंटिंग टेक्स यह जो अलग-अलग तर थे ठीक है वो अपनी खुद की पॉजिशन जो है कंसोलिडेज करने लगे है ना मतलब पावरफूल जादा हो गये जो एक्ट्यल में जो एंप्रेर था उससे भी जादा वो पावरफूल हो गये रेबिलियन नौच और यह कोई नहीं तत्या या नहीं बात नहीं थी कि पहल क्या special था कि जो रिबेल कर रहे थे ना जो इनका विरोध कर रहे थे जो चेफटन्स थे जो लोकल चेफटन्स थे या फी जो और दूसरे जमिदार थे पीजर्स थे वो क्या हो गये थे उनके पास में भाई आप एकोनोमिक रिसॉर्स आ गये थे एकोनोमिक लिवो पावर्नर्स लोकल चीफटन्स और अदर ग्रूप्स येस जो मुगल एम्परर औरंग जेब के बाद कि जो रूलर्स रहे वो नहीं रोक पाए जो भी परिटिकल पावर एकोनोमिकल पावर जो शिफ्ट हो रही थे इनके पास में चीफटन्स के पास में जो भी सरदार थे उनके पास से वो पावर जा रही थी तो ऐसा होने से वो नहीं रोक पाए जो भी कौन थे प्रविंशल गवर्नर्स थी लोकल चीफटन्स थे इनके पास में ये पावर शिफ्ट हो रही थी पावर उनके पास में जा रहे थे वो धीरे धीरे पावर्फुल हो रहे थे तो ऐस करने से और अंग्जेब के बाद के रूलर्स जो है वो नहीं रोख पाए ठीक है आगे देखिए तो इसी कारण से अब यह जो सारी चीजी हो रही है तो यहां पर मुगल्स एकदम वीक पड़ गए है ना जो लेटर मुगल्स है वो तो किसी राइटर ने दिखिए उस टाइम क पूरे administration को empire को देखते हुए कोई एक लेक लिका है देखिए क्या है rich harvest and empty coffers येस जो फसल थी वो तो बहुत जादा थी and empty coffers लेकिन खजाने खाली हो गए थे उनके अब फसल जादा थी it means peasants तो अपना काम कर रहे है बहुत अच्छे से लेकिन खजाने खाली पड़े है तो the following is a contemporary writer's account of the financial bankruptcy of the empire तो ये आपको क्या दिखाना चाते है कि भाहा की financial condition कितनी वीक हो गई थी so the great जैसे bank corrupt होते है उस तरीके से तो the great lords are helpless and impoverished their peasants raise two crops a year but their lords see nothing of either and their agents on this port are virtual prisoners in the peasants yes क्या बताना चाह रहे है कि भही किसान जो थी peasants जो थे वो तो साल में दो फसल जो है वो grow कर रहे थे लेकिन उनके lords जो थे उनको एक भी देखने को नहीं मिल रही थी है मतलब पीजन्स तो बहुत क्या है एक तरीके से संपन है एकदम लेकिन उनके लॉट जो थी वो एकदम गरीब हो चुके है and the reasons on the spot are virtual prisoners in the peasants hands like a peasant kept in his creditors house until he can pay his debt yes और एक तरीके से जो भी peasants थे है वो पूरा क्या थे संपन थे ठीक है उनके पास में खाने पीने की कोई कमीनी थी फसल भी ग्रो कर रहा है और साथ ही जो है लेकिन उनके जो लॉड है उनके जो मालिक है वो एक agent की तरह जो है मूत आक्टे भी उनको देख रहे हैं तो इस तर as a wisp of a straw yes जो peasants है वो तो एक तरीके से उनको तो सोने में खेल रहे है वो तो हना लेकिन उनके जो lord है उनके जो agent है उनके जो head है उनको कुछ भी देखने को नहीं मिल रहा है how then can the lord keep the arm force he should तो कैसे वो अपनी arm को या फिर अपने बल को जो है आगी रख सकते हैं किसकी बात हो रही है agents की how can he pay the soldiers who should go before him when he goes out और कैसे वो अपने soldiers को अपने सैनिको को पे कहां से करेंगी ठीक है किसकी बात हो रही है इनकी मालिकों की or the horseman who should ride behind him और कैसे उस horseman को सवार को पे करेंगी जो कि उसके आगया पीछे चलता है ठीक ह अब ये धिरे धिरे मतलब पूरे मुगल्स लेटर मुगल्स की situation बता रहे है financial है अब देखे इसी के साथ में attack हो रहा है attack of नादिर शाहा तो देखो ये सारे काम ऐसा नहीं अलग अलग time पे चल रहे है ठीक है ये भी हो रहा है ये भी हो रहा है तो मतलब बहुत सारे reasons हुए जिसके करण से मुगल empire जो है वो एकदम decline हो गया तो नादिर शाह का attack भी हुआ मुगल empire was in economic and political crisis the ruler of Iran नादिर शाह sacked and plunged the city of Delhi in 1739 ये जब नादिर शाह का attack हुआ 1739 में दिली पर इसने कबजा कर लिया तो उस time पे भी काफी crisis का सामना इनको करना पड़ा then this invasion was followed by a series of plundering raids by the Afghan rulers एहमर शाह अबदाली और ऐसा नहीं था स्रीफ ये नादिर शाह केला नहीं था उसके बाद में एहमर शाह अबदाली ने भी इसको continue किया यहाँ loot part मचाई इसके करण काफी financial condition जो है इनकी खराब हुई then आगे देखिए who invaded North India five times between 1748 and 1761 पहले भी मैंने आपको बताया है कि इसने five time जो है यहाँ पर attack किया 1748 to 1761 में और काफी loot part यहाँ पर मचाई divorce possible humiliation camp when two Mughal emperors yes लेकिन सबसे ज़्यादा अगर देखे हम condition खराब किन Mughal emperors के time पे हुई फारुक सियर 1713 to 1719 और आलम गिर्स second 1754 to 59 एकदम कंगाल जिसको कहते है उस नहीं इन दोनों के time पर ऐसा हुआ इन दोनों को भाई अंधा कर दिया गया उनके nobles के through ठीक है nobles में आपको बताया था कि nobles कौन होते थे इनके कोर्ट में इनके एडवाइजर्स होते थे ना सीनियर्स होते थे इनके वह एडवाइजर्स होते थे तो इन एडवाइजर्स के वीच में जो यह nobles होते थे स्रिफ ऐसा नहीं था कि वह किसी एक particular group से थे अलग-अलग groups के होते थे तो उनमें भी आपस में competition रहता था जिसका इसकी problem जो है किसको जेनली पढ़ती थी उस ताइम पे जो भी मुगल emperor होता था उसको तो competitions amongst different groups of nobles like Iranis, Turanis, देखो अब इनके mother, father जो होते थे वो अलग-अलग group से बिलॉंग करते थे लाइक Iranis से थे, Turanis से थे ना तो the latter Mughal emperors were puppets in the hands of either one of the other of these two powerful groups ठीक है तो यह एक तरी इनके इशारों पर नास देते है ना तो अब इनके बास सुनते थे तो इरानीज नाराज हो जाते थे ना इरानीज की सुनते थे तो तो तुरानीज नाराज हो जाते थे ना तो ऐसे इनके वीच में conflict चलते थे तो puppets बनके रह गए थे इनकी है ना आगे देखिए तो नाद क्या क्या wealth यहां से loot कर लेकर गया, the Mughal treasury as follows 60 lakhs of rupees and some thousand gold coins, yes, क्या लेकर गया भई, 60 lakhs तो cash ले गया, उस time की बात ही है था, and some thousand gold coins भूले गया, then, nearly 1 crore wealth of gold were, nearly 50 crores worth of jewels, लगभग, कितने, 1 crore के तो gold were ले गया, इसे के साथ में 50 crore के गया ले गया, was jewels ले गया, most of them unrivals in the world, under the above included the peacock throne, yes, और मयूर सिंगासन जिसको कहते हैं, उसको भी यहां से ले गया, तो इस तरीके से, मतलब इतनी जो यहां की तरीके से पूरी wealth, जो अभी हमने पहले देखा था, कि भई, जो खजाने खाली नहीं होंगे, तो क्या हो गया, सारा सब कुस तो लूट कर ले गए यहां से, तो इतनी जो है, यहां पर crisis एक तरीके से मत चुकी थी, और जो मुगल empire था, वो एकदम decline हो चुका था, financially एकदम weak हो गय थे, politically weak हो गय थे, ठीक है, अब आ रही है British company, ठीक है, तो इसी के साथ में और क्या-क्या political formations हुए, continue हम आगे वीडियो में पढ़ने वाले हैं, फिलाल आप इतना अच्छे से देखिए समझेए, thank you so much.